शादियों का दौर चल रहा है तो इसी बीच शादियों से संबंधित कई अजीबोगरीब खबरें आ रही है। कई मज़ेदार खबरें आई तो कुछ ने हैरान भी किया है। Nalanda से एक खबर आई है जो आपको हैरान भी करेगी और काफ़ी मज़ेदार भी लगेगी। अब आपको खबर बताते हैं, Nalanda में एक शादी हो रही थी और शादी के दौरान एक युवक स्टेज पर चढ़ गया। अब आप कहेंगे तो क्या हुआ, शादियों में तो स्टेज पर दुल्हा दुल्हन के अलावा कई लोग रहते हैं। हाँ, ये बात भी सही है, लेकिन यहाँ बाबू साहब दुल्हन बनी प्रेमिका की मांग में सिंदूर भरने के लिए स्टेज पर चढ़े थे। यानी कि जिसकी शादी हो रही थी उस दुल्हन का प्रेमी उसके मांग में सिंदूर भरने के लिए स्टेज पर चढ़ा था। लेकिन सिंदूर भरने के पहले ही घर वालों को इसकी भनक लग गई और घर वालों ने जमकर लड़के की पिटाई की। युवक का सिर फट गया और पूरा चेहरा सूज गया। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं Janta Junction. ये घटना मंगलवार की रात हरनौत थाना क्षेत्र के मुबारकपुर गांव की है। युवक का नाम मुकेश कुमार है, जो कि मुबारकपुर गांव के ही रहने वाले हैं और उनकी प्रेमिका भी उसी गांव की है। मुकेश का कहना है कि वह पिछले एक साल से अपनी प्रेमिका से प्यार करते हैं और उसी से शादी करना चाहते थे। इसी बीच लड़की के घर वालों को इस बात का पता चला और लड़की के घर वालों को मुकेश और उनकी प्रेमिका का प्यार करना पसंद नहीं आया। इस वजह से लड़की के घर वालों ने उसकी शादी किसी दूसरे जगह तय कर दी। मुकेश ने बताया कि दोनों ने एक दूसरे के साथ जीने मरने की कस्में भी खाई थी और शादी करके दोनों एक साथ रहना भी चाहते थे, लेकिन इन सब के बावजूद लड़की के घर वालों ने उसकी जबरन किसी और जगह शादी करा दी। जिसके बाद मुकेश और उनकी प्रेमिका दोनों ने फैसला किया कि जब प्रेमिका की शादी होने लगेगी तो मुकेश जयमाला के वक्त आकर उसकी मांग में सिंदूर भर देगा। पूरे प्लान के मुताबिक जब प्रेमिका और उसका होने वाला पति वरमाला के लिए स्टेज पर आया तो उसी वक्त प्रेमी मुकेश भी स्टेज पर चढ़ गया, लेकिन मांग में सिंदूर भरने से पहले ही लड़की के घर वालों ने उसकी हरकत भांप ली और सिंदूर डालने से पहले ही लड़की की जमकर पिटाई की, जिसके बाद मुकेश गंभीर रूप से जख्मी हो गए हैं और वहां मौजूद कुछ लोग मुकेश का इलाज सदर अस्पताल में कराने के लिए ले गए। अस्पताल में मुकेश की स्थिति काफ़ी नाजुक है। हरनौत थानाध्यक्ष देव आनंद शर्मा ने बताया कि वरमाला के वक्त मुकेश ने लड़की के मांग में सिंदूर भरने का प्रयास किया था, जिसमें मुकेश को पूरी तरह से वहां मौजूद लोगों ने पीट डाला है। हालांकि मुकेश की प्रेमिका की शादी हो गई है। मुकेश का कहना है कि प्रेमिका ने ही मुझे यहाँ बुलाया था, मैं खुद से यहाँ नहीं आया था। जिस वक्त लड़की के घर वाले लड़के को गंभीर रूप से पीट रहे थे तो लड़की ने उसे बचाने की कोशिश भी नहीं की। मुकेश के मुताबिक लड़की ने ही उसे फोन करके यहाँ बुलाया था और कहा था कि जिस वक्त वरमाला होता रहेगा तो तुम उस वक्त स्टेज पर चढ़कर मेरी मांग में सिंदूर भर देना।
लेकिन सिंदूर भरने के पहले ही घर वालों को इस बात का पता चल गया और लड़की के घर वालों ने युवक को गंभीर रूप से पीट डाला और अब युवक गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हालांकि पुलिस ने कहा कि आवेदन दोनों तरफ से मिला है और पुलिस जांच में जुट गई है। आगे के सभी बयानों को मद्देनजर रखते हुए पुलिस इस मामले में कार्रवाई करेगी। बाकी आप इस संदर्भ में जो भी विचार रखते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए Janta Junction. धन्यवाद।